Hello Everyone, मैं हूं सोनम और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Sonam's lifestyle में। दोस्तों, हम सभी संतरा खाने के बाद उसके छिलके को कचरा समझकर फेंक देते हैं और हमें ये लगता है कि ये किस काम का होगा। पर दोस्तों, आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि संतरा जितना आपके लिए लाभकारी है उतना ही इसके छिलके के भी फ़ायदे हैं। संतरे के छिलके को किस तरह उपयोग कर सकते हैं और यह कितना फ़ायदेमंद है, यह जान लेते हैं और इसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक के ज़रूर देखें। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं कि संतरे के छिलके को हम किस तरह से उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत बार फ्रिज में से गंदी महक आने लगती है और इसे दूर करने के लिए आप संतरे के छिलके को फ्रिज में रख देते हैं तो इससे यह दुर्गंध दूर हो जाती है। इसके साथ ही अगर आप मुंह की बदबू से परेशान हैं तो संतरे के छिलके को चबाने से मुंह की बदबू भी दूर हो जाती है और आपको तरोताज़ा भी महसूस होता है। संतरे का छिलका मच्छरों को दूर भगाने के लिए भी बहुत कारगर है। इसके छिलके को जलाकर इसका धुआं पूरे घर में फैलाने से मच्छर भागते हैं। साथ ही अगर संतरे के छिलके को आप अपने स्किन पर रगड़ते हैं तो इससे भी मच्छर नहीं काटता है। संतरे का छिलका न केवल स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है बल्कि आपकी खूबसूरती को निखारने में भी यह बहुत लाभकारी है। अगर आपको भी ग्लोइंग, बेदाग, सुंदर और निखरी त्वचा चाहिए तो संतरे के छिलके को ज़रूर यूज़ करें। इसके लिए आप संतरे के छिलके का पाउडर बना लीजिए। संतरे के छिलके का पाउडर बनाने के लिए आपको क्या करना है कि इसके छिलके को आपको साफ करके धूप में सुखा लेना है। सूखने के बाद आप इसे मिक्सर में पीस लीजिए और इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए। और आप इस तरह के पाउडर को, जो orange peel पाउडर है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं, फेस पैक के रूप में यूज़ कर सकते हैं और बहुत तरीक़ों से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। फेस पैक बनाने के लिए आपको क्या करना है कि दो चम्मच संतरे के छिलके का पाउडर लेना है, आधा चम्मच आपको शहद लेना है और एक चम्मच दही लेना है। इसे आप मिक्स कर लीजिए और इसे अपने फेस पर लगाकर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए और सूखने के बाद नॉर्मल वाटर से धो लीजिए। ऐसा आप एक हफ्ते के लिए कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। संतरे के छिलके के पाउडर का चेहरे पे उपयोग करने से कील मुहासे दूर होते हैं, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स दूर होते हैं, दाग धब्बे दूर करने में यह मददगार होता है। साथ ही चेहरे से गंदगी को साफ कर देता है और आपके चेहरे के रंगत को भी निखारने का काम करता है।
संतरे का छिलका न केवल आपकी स्किन के लिए बेनिफिशियल है, बल्कि आपके बालों के लिए भी किसी औषधि से कम नहीं है। संतरे के छिलके का इस्तेमाल करने से बालों में खोई हुई चमक वापस आ जाती है। बालों में अगर बहुत ज़्यादा डैंड्रफ की समस्या है तो वह भी दूर होती है और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो यह समस्या भी दूर होती है। इसके लिए आप दो चम्मच orange peel पाउडर ले लीजिए, डेढ़ चम्मच दही ले लीजिए और एक चम्मच एलोवेरा जेल ले लीजिए। इन सभी को मिक्स करके हेयर पैक बना लीजिए। इसे अपने बालों में लगाइए, एक घंटा रहने दीजिए और फिर बालों को धो लीजिए। इसके नियमित सेवन से आपके बालों में शाइन आएगी, आपके बाल जो है अंदर से मजबूत बनेंगे, झड़ना बंद हो जाएगा और बालों से रिलेटेड समस्याएं दूर हो जाएंगी। साथ ही आप orange peel पाउडर यानी कि संतरे के छिलके के पाउडर को बॉडी स्क्रबर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। नहाते समय आप इसका यूज़ कीजिए तो आपको साबुन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके बॉडी से सारी गंदगी आसानी से साफ़ हो जाएगी। इतना ही नहीं, orange peel पाउडर जो है वो आपके दांतों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। दोस्तों, पीले दांतों को सफ़ेद बनाने के लिए संतरे के छिलके का उपयोग बहुत ही कारगर है। इसके लिए आप संतरे के छिलके का जो पाउडर है उसका पेस्ट बनाकर अपने दांतों पर लगा सकते हैं या फिर संतरे के छिलके को डायरेक्टली अपने दांतों पर रगड़ सकते हैं और यह आपके दांतों को सेंसिटिव होने से भी रख-, रोकता है और इसके उपयोग से आपके पीले दांत सुंदर और सफ़ेद बन जाते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि संतरे के छिलके के ऊपर पेस्टिसाइड वगैरह, रोगाणुनाशक, कीटनाशक का उपयोग किया जाता है, तो इसे यूज़ करने से पहले संतरे के छिलके को अच्छे से साफ़ कर लें। इतना ध्यान में रखें कि उसके ऊपर जो केमिकल लगा हुआ है वो अच्छी तरह से रिमूव हो जाए। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज की इस वीडियो में दी हुई जानकारी आप सभी के लिए हेल्पफुल रही होगी, यूज़फुल रही होगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आप मेरे चैनल पे नए-नए वीडियोस को देख सकें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching.